Welcome to my channel Sharma classes PCM. Last lecture में मैंने आपको Class-12th ये चैप्टर नंबर टू केमिस्ट्री Solution यानी कि विलयन का थ्योरी और Numerical बताए थे। आज हम लोग नेक्स्ट थ्योरी के साथ साथ विलयन का Numerical भी देखेंगे। चलिए देखते हैं मोलरता के पदों में सांद्रता की हेडिंग। ये आपके सामने सांद्रता की बात अगर करें तो heading capital A B C D और ई इतना सब हम पिछले डेरिवेशन में हम बता दिए थे, लेकिन अब आपको हेडिंग कैपिटल एफ के अंतर्गत मोललता की परिभाषा और हम सूत्र देने वाले हैं। इसके पहले आपको मोललता के पहले मोलरता भी बताए थे, नॉर्मलता की भी परिभाषा और सूत्र सब दे दिए थे। अब देखिए जरा यहाँ पर मोलरता के पदों में सांद्रता यानी कि concentration in terms of molarity का सबसे पहले फार्मूला आपके सामने है। मोलल मोललता इक्वल टू होता है विलेय के ग्राम अणुओं की संख्या यानी कि मोल अपॉन विलायक का द्रव्यमान, ठीक, विलायक का द्रव्यमान भार के साथ यहाँ पर सामने होगा, ठीक। अब इसके आगे की जानकारी अगर दें, मोललता की परिभाषा अगर बताने की कोशिश करें तो जरा परिभाषा पर विशेष ध्यान रखिएगा, इसका परिभाषा क्या होता है बोलने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। किसी विलायक के एक किलोग्राम भार में घुलित विलेय के मोलों की संख्या को उस विलयन की मोललता कहते हैं। क्या कहा, ध्यान से फिर से सुनिए। किसी विलायक के एक किलोग्राम भार में घुलित विलेय के मोलों की संख्या को उस विलयन की मोललता कहते हैं। अब आगे फार्मूला को डेरिवेशन के रूप में ड्राइव करने के लिए हम आगे कुछ बोलने जा रहे हैं। जैसा कि आप पहले से जानते हैं कि मोल इक्वल टू भार बटे अणुभार होता है। मोल इक्वल टू भार बटे अणुभार होता है, विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार अपॉन वो पहले से तो लिखा ही हुआ है विलायक का द्रव्यमान यानी कि भार, ये नीचे लिखा हुआ है, ठीक। तो विलेय का भार बटे अणुभार, तो इस अणुभार को नीचे लेके आगे की ओर बढ़ते हैं तो आपको सही फार्मूला मिल गया, मोललता इक्वल टू विलेय का भार अपॉन यहाँ पर होगा विलेय का अणुभार डैश के रूप में, इंटू यहाँ पर होगा विलायक का भार। ठीक, तो इस आधार पर हम क्या करने वाले हैं, विलेय का भार W equal to, ये विलेय का भार इक्वल टू क्या होगा, W upon M dash into यहाँ पर क्या होगा, कैपिटल W यहाँ पर ग्राम में इंटू ये हो गया सौ, एक हज़ार। क्यों करते हैं, क्योंकि डेफिनेशन में ये किलोग्राम में होता है, लेकिन अगर Numerical में कि किलोग्राम के जगह पर विलायक का भार ग्राम में दिया गया हो तो ऊपर एक हज़ार का हम गुणा कर देते हैं। तो इस जगह पर ज़रा फिर से देख लीजिए कि विलेय का अणुभार एम डैश है, कैपिटल डब्लू यहाँ पर विलायक का भार है, स्मॉल डब्लू विलेय का भार है और इनटू में एक हज़ार का गुणा कर दिया गया है। अब आगे की जानकारी ले लीजिए। अतः विलेय का भार स्मॉल डब्लू इसी पिछले फार्मूला के आधार पर हमने क्या डेरिवेशन को ड्राइव कर लिया, W equal to मोललता इंटू अणुभार इंटू विलायक का भार, लेकिन ग्राम में अपॉन एक हज़ार। इस सूत्र के आधार पर भी हम आसानी से Numerical में विलेय का भार W ज्ञात कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पर एक बात याद रख लीजिए, स्मॉल डब्लू यहाँ पर विलेय का भार है और यहाँ पर कैपिटल डब्लू यानी कि विलायक का भार है। अब आगे रिमार्क में हम क्या करने वाले हैं, जितने पिछले वीडियो में डेरिवेशन बताए थे उन सभी के फार्मूला आपके सामने रखने जा रहे हैं, क्योंकि हम Numerical एक एक करके आगे बताने वाले हैं। स्टार करके हम एक एक करके फार्मूले हम डिफाइन करने जा रहे हैं। ठीक, तो देख लीजिए विलेय का भार मोलरता के पदों में स्मॉल डब्लू इक्वल टू मोलरता इंटू अणुभार इंटू आयतन मिलीलीटर में अपॉन एक हज़ार। अगर आयतन Numerical में लीटर में दिया गया हो तो नीचे एक हज़ार नहीं होगा, केवल फार्मूला होगा स्मॉल डब्लू इक्वल टू मोलरता इंटू अणुभार इंटू आयतन लीटर में। एक हज़ार का भाग देने का केवल एक ही मतलब है कि यहाँ पर आयतन किस रूप में लिखा है, मिलीलीटर के रूप में लिखा है। अब नॉर्मलता के पदों में विलेय का भार W equal to नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार इंटू मिलीलीटर में आयतन अपॉन एक हज़ार।
अगर आयतन यहाँ पर पुनः लीटर में बाय the way दिया गया हो तो एक हज़ार का गुणा भाग नहीं होगा, लेकिन आयतन जब मिलीलीटर में हो तो एक हज़ार का यहाँ पर भाग दे देंगे। अब इसके आगे का कॉन्सेप्ट देख लीजिए, एक महत्वपूर्ण फार्मूला हमें मिलता है। ये W इस W के बराबर है, ये आयतन इस आयतन के बराबर है, एक हज़ार इस आयत इसके एक हज़ार के बराबर है। तो हमें क्या दिखाई दे रहा है, इन दोनों फार्मूला को मोलरता और नॉर्मलता के केस में कंपेयर करने पर हमें मिलता है मोलरता इंटू अणुभार इक्वल टू नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार। वही लिखा है, क्या दिखाई दे रहा है, नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार इक्वल टू मोलरता इंटू अणुभार। ठीक, यहाँ पर अणुभार तो इतना दिखाई दे गया, लेकिन एक बात और कि सांद्रता का यही फार्मूला होता है। सांद्रता ग्राम प्रति सांद्रता को हम शक्ति भी कहते हैं, एस फॉर स्ट्रेंथ भी कहते हैं। तो स्ट्रेंथ का फार्मूला भी यही होता है। सामने ग्राम प्रति लीटर में स्ट्रेंथ का फार्मूला हम क्या देते हैं, सांद्रता या शक्ति इक्वल टू नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार, या सांद्रता या शक्ति ग्राम प्रति लीटर में इक्वल टू मोलरता इंटू अणुभार। तो शक्ति इक्वल टू फार्मूला मिल गया, नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार इक्वल टू मोलरता इंटू अणुभार। इनमें से कोई भी एक फार्मूला को हम इस्तेमाल करके Numerical को हल कर लेंगे। जब नॉर्मलता Numerical में दिया गया हो और शक्ति ज्ञात करना हो तो शक्ति इक्वल टू नॉर्मलता इंटू तुल्यांकी भार का इस्तेमाल करेंगे। यदि Numerical में मोलरता दिया गया हो और शक्ति ज्ञात करना हो तो शक्ति का फार्मूला मोलरता इंटू अणुभार से ज्ञात होगा। लेकिन इसका आंसर ये जो स्ट्रेंथ है, शक्ति है, वो ग्राम प्रति लीटर में ही आंसर आएगा। एक और स्टार के रूप में फार्मूला दे दिए हैं, नॉर्मलता और मोलरता में संबंध, नॉर्मलता इक्वल टू मोलरता into small N. Small N के विषय में आप याद रखिए, ये जो भी हम विलेय पदार्थ लेते हैं उसमें आयन के रूप में तोड़ने पर कुल धन आवेशों की संख्या या कुल ऋण आवेशों की संख्या या अम्ल की क्षारकता या क्षार की अम्लता स्मॉल एन के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। जब नॉर्मलता ज्ञात करना हो, मोलरता दिया गया हो तो नॉर्मलता इक्वल टू मोलरता इंटू स्मॉल एन लिखते हैं। जब नॉर्मलता दिया गया हो, मोलरता ज्ञात करना हो तो फार्मूला हम इस्तेमाल करते हैं मोलरता इक्वल टू नॉर्मलता बटे स्मॉल एन। ठीक, यहाँ पर स्मॉल एन अभी जैसा कि बताए थे, फर्स्ट में ये अम्ल की क्षारकता होती है, सेकंड में एन के विषय में अभी बताए थे क्षार की अम्लता यानी कि एसिडिटी होती है। तीसरी बात हम आपको बताए थे कुल धन या ऋण आवेशों की संख्या भी इसके द्वारा निर्धारित हो जाती है। इसका जरा एक बहुत सिंपल ढंग से हम फार्मूला इस्तेमाल करते हैं और उसका Numerical हम बोलेंगे और हल भी करेंगे, ध्यान से देखिएगा।
अगर हम आपसे कहें कि capital M by ten H two S O four, H two S O four विलयन की नॉर्मलता ज्ञात कीजिए, तो नॉर्मलता इक्वल टू क्या होता है, मोलरता इंटू स्मॉल एन। तो मोलरता कितनी दी गई है, एम बाई टेन का मतलब one by ten into H two S four में एच की टोटल संख्या या स्मॉल एन का मान दो है, तो इस तरह से टू बाई टेन यानी कि वन बाई फाइव हो गया। इतना आसान तरीके से मोलरता दिए होने पर नॉर्मलता हम आसानी से ज्ञात कर लेते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज में, हेडिंग कैपिटल जी आपके सामने है। मोल प्रभाज के पदों में सांद्रता, concentration in terms of mole fraction. इसमें हम सबसे पहली बात आपको बता दें कि माना विलयन में विलय कोई पदार्थ ए है, उसके मोलों की संख्या स्मॉल एन लेते हैं, और विलायक कोई कैपिटल बी है, उसके मोलों की संख्या कैपिटल एन लेते हैं। तो विलय में पदार्थ की मात्रा कम होती है भार के रूप में देखें तो, और भार के रूप में विलायक की मात्रा अधिक होती है, तो विलय के कॉन्सेप्ट के लिए स्मॉल का इस्तेमाल करते हैं, विलायक के कॉन्सेप्ट के लिए कैपिटल लेटर का हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए मोल इक्वल टू, जैसा कि आपको बता चुके हैं कि भार बटे अणुभार डब्लू बटे स्मॉल एम होता है, और विलायक के लिए यही कैपिटल एन इक्वल टू भार बटे अणुभार W upon M dash B के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक बात और, जैसा कि अभी बताए थे कि किसी विलयन में विलेय के मोलों की संख्या स्मॉल एन हो और विलायक के मोलों की संख्या कैपिटल एन हो, तब उस विलयन में उपस्थित कुल मोलों की संख्या जोड़ करके प्राप्त कर लेते हैं। अब यहाँ पर दो बात सामने आएगी, फर्स्ट में विलेय के मोल प्रभाज और सेकंड में आपको हम बताने वाले हैं विलायक का मोल प्रभाज। तो विलेय का मोल प्रभाज equal to small N upon small N plus capital N होगा, और विलायक का मोल प्रभाज जो होगा capital N upon small N plus capital N होगा। अगर आपसे कोई पूछे कि विलेय के मोल प्रभाज की परिभाषा बता दीजिए, तो हम देखिए ध्यान से हम किस तरह से परिभाषा को अपने हिसाब से बता देते हैं और बहुत सही होगा वो। विलेय का मोल प्रभाज की परिभाषा, किसी विलयन में विलेय के मोलों की संख्या तथा उस विलयन में विलेय और विलायक के मोलों की कुल संख्या के अनुपात को उस विलेय का मोल प्रभाज कहते हैं। इसी प्रकार विलायक के मोल प्रभाज की परिभाषा भी सुन लीजिए। परिभाषा क्या है?
किसी विलयन में विलायक के मोलों की संख्या तथा उस विलयन में विलेय तथा विलायक के मोलों की कुल संख्या के अनुपात को उस विलायक का मोल प्रभाज कहते हैं। एक और बात, इतना जानने के बाद अगर हम विलेय के मोल प्रभाज एक्स ए और विलायक के मोल प्रभाज एक्स बी को अगर हम जोड़ दें, ऐड कर दें, देखिए हमें क्या मिलता है। X A plus X B equal to small N upon small N plus capital N plus capital N upon small N plus capital N. ये दोनों एलसम ले लिया जाए तो ऊपर मिलेगा small N plus capital N. ये दोनों को अगर कैंसिल कर देते हैं तो वन मिला। मतलब क्या हुआ, किसी विलयन में विलेय के मोलों की संख्या और विलायक के मोलों की कुल संख्या का सम जो होता है वह वन होता है। इससे हमें क्या जानकारी मिली कि अगर विलेय और विलायक में किसी एक का मोल प्रभाज यानी कि Mole Fraction, Mole Fraction ध्यान से सुनिएगा, Mole Fraction यदि किसी एक का दिया गया हो तो दूसरे का मोल प्रभाज यानी कि Mole Fraction ये फार्मूला से आसानी से ज्ञात कर लेते हैं। यानी कि बी का मोल प्रभाज equal to one minus A का मोल प्रभाज, क्योंकि X A plus X B equal to one, तो X B equal to one minus X A. तो ये फार्मूला आपके सामने है। अब जैसा कि आपने देखा था ये मोलरता की परिभाषा, मोलरता का हम इस्तेमाल जैसे करते थे, अब उसी टाइप से हम आयनिक ठोस के लिए फार्मलता का भी फार्मूला स्टेप के रूप में आगे बढ़ाएंगे। फार्मलता के पदों में सांद्रता को अंग्रेजी में देखिए क्या लिखा हमने, concentration in terms of formality. फॉर्मलता का सूत्र होगा विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का सूत्र द्रव्यमान इंटू नीचे ही होगा विलेय का आयतन लीटर में। तो इस तरह से भी हम समझ सकते हैं कि विलेय का भार बटे उसका सूत्र द्रव्यमान जो होगा मोल के रूप में अगर जान लें तो हम क्या कहेंगे, किसी आयनिक ठोस के लिए विलेय के मोलों की संख्या और उस विलयन के आयतन के अनुपात को हम फार्मलता कहते हैं। ठीक, तो इसमें विलेय क्या के विषय में अभी बताए थे, आयनिक ठोस होना चाहिए और इसमें अणुभार जो होता है आयनिक ठोस के लिए वह ये सूत्र द्रव्यमान होता है, अणुभार नहीं। अणुभार के जगह पर हम सूत्र द्रव्यमान का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन टोटल कैलकुलेशन वही होगा। अब आगे बढ़ते हैं, Numerical के तरफ चलते हैं। Numerical देखिए, एक एक करके इन्हीं फार्मूलों पर आधारित हम Numerical बताएंगे। जरा माइंड खुला रख करके काम काम कीजिएगा, क्योंकि Numerical थोड़ा जल्दी जल्दी बोलने वाले हैं। 0.1 capital M sodium carbonate Na2CO3 विलयन बनाने के लिए 500 ml जल में कितने ग्राम सोडियम कार्बोनेट घोलना पड़ेगा? तो इसके लिए हमें सूत्र दिखाई दे रहा है दो, जैसा कि अभी बताए थे W बराबर एन ई वी बटे एक हज़ार भी होता है, capital M M dash into V बटे एक हज़ार होता है। अब ये जानना है कि दो फार्मूलों में से कौन सा फार्मूला हम इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि मोलरता के रूप में क्वेश्चन गिवन है तो हम नॉर्मलता का स्टेप नहीं लेंगे। ठीक, नॉर्मलता का स्टेप ना लेकर के हम मोलरता का फार्मूला इस्तेमाल करने वाले हैं। टिक मार्क कर दे रहे हैं। W equal to इस तरह से हमें मोलरता कैपिटल एम के रूप में फार्मूला मिल गया, capital M into M dash into capital V millilitre में अपॉन एक हज़ार। इसमें मोलरता देखिए 0.1 दिया हुआ है इंटू एम डैश, यहाँ पर अणुभार की अगर बात करें तो sodium carbonate Na2CO3 होता है, Na का परमाणु भार 23 और 2 के वजह से 23 दूनी छियालीस हो जाएगा। कार्बन का परमाणु भार 12 होता है और ऑक्सीजन का O3 के लिए तीन गुणे सोलह, क्योंकि ऑक्सीजन का परमाणु भार 16 होता है, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा। इनको अगर जोड़ें Na2CO3 को, Na2CO3 को अगर हम जोड़ें तो कितना मिल जाएगा अणुभार 106। ये इसलिए किया क्योंकि ये डायरेक्ट हम 106 इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये मोलरता 0.1 लिख दिया इंटू एम डैश अणुभार 100 ये छः लिख दिया इंटू आयतन देखिए यहाँ पर 500 ml लिया हुआ है तो यहाँ पर हमने 500 लिख दिया, अपॉन फार्मूला में नीचे 1000 लिखा हुआ है तो नीचे यहाँ पर 1000 भी लिख करके हम कैलकुलेट कर दें तो आपका आंसर मिलेगा विलेय का भार, क्योंकि सोडियम कार्बोनेट कितना घोलना पड़ेगा तो W आंसर मिल गया जो 5.3 ग्राम। हम अगर ये सोडियम कार्बोनेट 0.1 कैपिटल एम के विलयन में 500 ml में घोलें तो उसको घोलने के लिए विलेय पदार्थ के रूप में सोडियम कार्बोनेट 5.3 ग्राम चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम NaCl को 200 ml जल में घोला गया है, प्राप्त विलयन की मोलरता क्या है। यानी कि हमें यहाँ पर मोलरता सर्किल के रूप में देख लिए, घेर दिए, यानी कि मोलरता का ही फार्मूला हम लगाना चाहते हैं, नॉर्मलता का नहीं, इसीलिए डायरेक्ट फार्मूला हम मोलरता का खोज लिए। ठीक, अब आगे फार्मूला को हम अप्लाई करने जा रहे हैं Numerical वैल्यू के वैल्यू के रूप में। Numerical वैल्यू को अप्लाई करने से पहले जरा NaCl का अणु अणुभार जरा देख लीजिए, Na का तेईस होता है परमाणु भार और क्लोरीन का पैंतीस दशमलव पाँच। इस प्रकार से NaCl का हमें अणुभार 58.5 मिला, जो कि हम कैपिटल एम डैश के जगह पर 58.5 रखेंगे। और आयतन Numerical में खोज लीजिए 200 ml है, तो ये आयतन 200 ml रख दिए और ऊपर W यहाँ पर पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम है, तो इस W का मान पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम रख दिए, एक हज़ार का तो फार्मूला में गुणा हुआ है। कैलकुलेशन करेंगे तो उस विलयन की मोलरता जो हमें ज्ञात करनी थी, कैपिटल एम का मान मिल गया 0.5। ये यहाँ पर मोलरता, मोलरता का वैसे फार्मूला के आधार पर देखें तो मात्रक होगा मोल पर लीटर, मोल पर लीटर ये चीज़ सामने आ गया। अब देखिए आपके सामने है क्वेश्चन नंबर थ्री, पाँच सौ एम एल आयतन में 1.4 ग्राम नाइट्रोजन N2 उपस्थित है, तो नाइट्रोजन की मोलर सांद्रता यानी कि मोलरता ज्ञात कीजिए। तो मोलरता का फार्मूला हमने लिख दिया W equal to capital M into अणुभार M dash into आयतन V millilitre में अपॉन एक हज़ार। सीधे सीधे हम 500 ml आयतन हम रख दिए यहाँ पर फार्मूला के रूप में, ये देखिए 500 ml। इसके बाद 1.4 ग्राम W जो दिया हुआ है, ये वाला W 1.4 ग्राम रख दिए। और नाइट्रोजन का परमाणु भार 14 होता है, तो N2 equal to अणुभार के रूप में M dash के रूप में निकालें तो two into fourteen equal to twenty eight होगा। तो यही 28 हमने यहाँ पर रख दिए और इस तरह से आपका आंसर आ गया मोलरता equal to zero point one capital M का मान हो गया। इसका मात्रक अगर लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं मोल पर लीटर। अब आगे की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यह देखिए दिखाई दे रहा होगा question number four, zero point two five capital N oxalic अम्ल, ऑक्सैलिक एसिड, फार्मूला होता है C two O four H two dot two H two O, विलयन की मोलरता क्या होगी। इसके लिए मोलरता की अगर बात कर रहा है तो नॉर्मलता और मोलरता में यहाँ पर फार्मूला देख, देख लीजिए, ये नॉर्मलता कैपिटल एन है, ठीक, और हमें मोलरता कैपिटल एम ज्ञात करना है, तो स्वाभाविक है हम यहाँ पर नॉर्मलता का फार्मूला इस्तेमाल न करके हम नॉर्मलता ये वाला कैपिटल एन और मोलरता कैपिटल एम में संबंध रखने वाला एक फार्मूला देखेंगे। क्या होता है, नॉर्मलता इक्वल टू मोलरता into small N, normality equal to molarity into small N, ठीक। तो मोलरता इक्वल टू क्या होगा, नॉर्मलता बटे स्मॉल एन। यहाँ पर जहाँ तक स्मॉल कर एन ज्ञात करने की बात है तो ऑक्सैलिक अम्ल का फार्मूला होता है C two O four H two dot two H two O, लेकिन C two O four H two में ये वाला एच टू को आयन के रूप में तोड़ें तो C two O four oxalate ion double negative charge हो गया और प्लस करके टू एच पॉजिटिव चार्ज हो गया। इस प्रकार से एच की पॉजिटिव चार्ज की संख्या दो मिल गया, यही एन की वैल्यू होती है। एन की वैल्यू यहाँ पर दो रख दिए और इस प्रकार से कैलकुलेशन करें। ये तो कैसे करेंगे ज़रा देख लें। ज़ीरो पॉइंट टू फाइव को अगर हम एक ज़ीरो बढ़ा दें तो कोई अलग अर्थ नहीं निकल के आएगा, लेकिन अगर इसको हम काटें तो इसका क्या कैलकुलेशन होगा, ज़ीरो पॉइंट वन फिफ्टी को टू फाइव ट्वेंटी फाइव कर दिया तो यही आपका आंसर मिल गया, मोलरता equal to zero point one two five capital M या मोल पर लीटर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। बीस ग्राम सोडियम कार्बोनेट को एक हज़ार एम एल जल में घोलने पर विलयन की मोललता ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, उद्देश्य जब हमें पता होता है तो फार्मूला ढूंढने में हमें कोई परेशानी नहीं होती है। यहाँ पर अगर मोलरता कहता तो मोलरता का फार्मूला लगाते, मोललता कह रहा है तो मोललता का फार्मूला लगाएंगे। मोललता का डेफिनेशन भी आपको बताए थे कि किसी विलायक के एक किलोग्राम भार में घुलित विलेय के मोलों की संख्या को उसकी हम मोललता कहते हैं। स्वाभाविक है, आगे के फार्मूला को अप्लाई करते हुए यहाँ पर मोल आ गया बटे विलायक का भार हो गया। मोल को हम ग्राम तुल्यांक भी कहते हैं। मोल इक्वल टू होता है फार्मूला के रूप में भार बटे अणुभार, तो मोल के जगह पर भार बटे अणुभार आ गया। तो ज़रा चेक कर लीजिए। अच्छा, जब किलोग्राम में फार्मूला होता है तो अगर हम ये ग्राम में लिखते हैं तो इसीलिए ऊपर एक हज़ार मल्टीप्लाई कर दिए। ठीक, एक हज़ार क्यों मल्टीप्लाई हुआ ये आपको जानना ज़रूरी है। डेफिनेशन में यह वैल्यू जो होता है किलोग्राम में होता है, लेकिन Numerical चूँकि हमें ग्राम में दिया गया होता है तो ऐसे में हम ऊपर एक हज़ार का गुणा कर देते हैं। तो वैल्यू पुट कीजिए, ये मोल स्मॉल एन का मान क्या है, भार बटा अणुभार। तो भार यहाँ पर देखिए बीस ग्राम है, अप्लाई कर दिया। और अणुभार की अगर बात करें सोडियम कार्बोनेट की, तो अभी पिछले क्वेश्चन में हम सोडियम कार्बोनेट का अणुभार बताए थे एक सौ छः, तो वन हंड्रेड सिक्स लिख दिए। और ये वाला इंटू एक हज़ार अपॉन ये विलायक का भार एक हज़ार, यहाँ पर ये विलायक का भार क्या चीज़ में दिया है एक हज़ार, ये मिलीलीटर ना होकर के ये केजी में है, Numerical में थोड़ी सी गलती हो गई, ये एक हज़ार ये ग्राम है, सॉरी, एक हज़ार ये हो गया आपका ग्राम। तो क्वेश्चन जरा क्या है, जरा फिर से दोबारा दोहरा दें, 20 ग्राम सोडियम कार्बोनेट को 1000 ग्राम जल में घोलने पर विलयन की मोललता क्या होगी। एक बात और, 1000 ग्राम कह लीजिए चाहे 1000 मिलीलीटर कह दीजिए, बराबर होगा, क्योंकि केवल जल के लिए मिलीग्राम और उसका भार समान होता है। अगर ग्राम के जगह पर एमएल रख दें तो एमएल चूँकि ग्राम के रूप में होता है, वो दोनों के दोनों वैल्यू सही होता है। तो 1000 ग्राम लिख दिया और इस तरह से कैलकुलेशन करके देखते हैं तो मिला टेन अपॉन ये फिफ्टी थ्री इक्वल टू भाग देने पर मिलेगा zero point one double eight seven. यह आपका आंसर मोललता के रूप में आ गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है बीस दशमलव छः gram N A B R sodium bromide को 500 एम एल जल में घोला गया है, प्राप्त विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए। तो मोलरता को अंडरलाइन कर दे रहे हैं। ऊपर में था क्वेश्चन मोललता ज्ञात कीजिए, तो मोललता के हिसाब से चेक कर रहे थे। यहाँ पर मोलरता की बात कर रहा है तो मोलरता का फार्मूला हम देखेंगे। और यहाँ पर ये क्वेश्चन में ही ये सोडियम का परमाणु भार तेईस दिया हुआ है, ब्रोमीन का परमाणु भार अस्सी दिया हुआ है। तो इस प्रकार ये सोडियम ब्रोमाइड का जो अणुभार हो जाएगा तेईस प्लस अस्सी इक्वल टू एक सौ तीन, ये इस्तेमाल किया जाएगा। तो मोलरता का फार्मूला आपके सामने है, W equal to capital M into मोलरता यहाँ पर है, और ये अणुभार एम डैश हो गया इंटू ये कैपिटल वी यहाँ पर चूँकि मोलरता के रूप में क्वेश्चन गिवन है तो इस तरह से हमने फार्मूला मोलरता का इस्तेमाल कर लिया। और इस प्रकार से चूँकि मोलरता ज्ञात कर जो करना है उसको पहले ले लिया, फार्मूला को एडजस्ट कर लिया, तो इस प्रकार से मिला capital M equal to W into एक हज़ार बटे M dash into capital V. बस कुछ नहीं करना है। क्वेश्चन में विलेय का भार बीस दशमलव छः ग्राम दिया हुआ है, चेक कर लीजिए, लिख दिए इंटू एक हज़ार बटे, और यहाँ पर अणुभार एन ए बी आर का एक सौ तीन रख दिया गया और आयतन पाँच सौ एम एल दिया हुआ है। इस तरह से हल किया जाए तो हमें कैपिटल एम का आंसर मिलेगा ज़ीरो पॉइंट फोर। इसको कैसे हल किया गया है जरा वो भी हम आपको बता दें। एक डेसिमल से हम अगर एक जीरो को हटा दें तो 103 और ये 206 हो गया, 103 में 2 का गुणा करें तो 206 अर्थात 2 से कट गया। ठीक है, तो अब आपको क्या मिल गया, ये एक और एक दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, इस प्रकार से दो बटे पाँच मिला। ये क्या मिला हमें, टू अपॉन फाइव। इसको सॉल्व करोगे तो zero point four mole per litre के रूप में आंसर मिल गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, 11.7 ग्राम सोडियम क्लोराइड NaCl, हमने हिंट के तौर पर लिख दिया Na तेईस और Cl पैंतीस दशमलव पाँच।
तो अब आपका एम डैश मिल गया वैल्यू ये 58.5। ये अब आगे हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। 500 ग्राम जल में घोलकर प्राप्त विलयन की मोललता की गणना करनी है। तो मोलरता कहता तो मोलरता का फार्मूला रखते, लेकिन मोललता कह रहा है तो मोललता का ही हम फार्मूला रख दिए, मोललता इक्वल टू मोल बटे विलायक का भार किलोग्राम में। लेकिन यहाँ पर तो विलायक का भार ग्राम में दिया हुआ है, तो इसीलिए 1000 का ऊपर हमने गुणा कर दिया। तो फार्मूला ऊपर मोल इक्वल टू भार बटे अणुभार और इंटू एक हज़ार बटे विलायक का भार, ये 500 ग्राम, इस तरह से रख दिया। कैलकुलेशन करने पर अंततः हमें मिला 0.8 मोल पर विलायक केजी में। तो ये आपका आंसर होता है। स्मॉल एम के रूप में भी प्रदर्शित करते हैं। मोललता का आंसर में स्मॉल एम लिख सकते हैं या मोल प्रति ये किलोग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मोलरता होता तो मोल पर लीटर या कैपिटल एम के रूप में लिखते, नॉर्मलता होता तो यहाँ पर तुल्यांक के रूप में लिखते। इस तरह से हम मात्रक चेंज करते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है। चीनी के सिरप, फार्मूला चीनी का हमने दे दिया C twelve H twenty two O eleven. Question के आगे क्या है कि दो सौ चौदह ग्राम में चौंतीस दशमलव दो ग्राम चीनी है, कमा चीनी के सिरप में मोल मोललता, यहाँ पर फिर से क्लियर कर लीजिए, मोललता ज्ञात कीजिए। तो अब एक और बात ध्यान रखिएगा, C twelve H twenty two O eleven ये चीनी यानी कि शर्करा का फार्मूला होता है। अगर एक एक करके इसका हम परमाणु भार के आधार पर अणुभार एम डैश ज्ञात करने की कोशिश करें तो कैसे ज्ञात करेंगे। ये कार्बन का परमाणु भार होता है बारह, बारह गुणे बारह एक सौ चवालीस हो जाएगा। हाइड्रोजन का परमाणु भार एक होता है तो एक गुणे बाईस इक्वल टू बाईस हो जाएगा। और ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह होता है तो सोलह गुणे ग्यारह इक्वल टू जो भी वैल्यू मिलेगा, इन तीनों को जोड़ने पर हमें आंसर मिलता है थ्री फोर्टी टू। ये एम डैश का वैल्यू मिल गया। तो चूँकि हमें मोललता ज्ञात करना है तो मोललता के लिए एक बात आपको याद रखना पड़ेगा कि विलयन, यहाँ पर विलयन इक्वल टू विलय प्लस विलायक होता है। विलयन विलय और विलायक से मिलकर बना होता है। तो विलयन का भार दिया हुआ है दो सौ चौदह ग्राम, दो सौ चौदह दशमलव दो ग्राम। विलय का भार दिया है चौंतीस दशमलव दो ग्राम। इस प्रकार से विलायक का भार कैपिटल डब्ल्यू इक्वल टू घटाने पर मिल गया दो सौ चौदह दशमलव दो घटाओ चौंतीस दशमलव दो इक्वल टू एक सौ अस्सी। इस प्रकार मोललता का फार्मूला मिला मोल बटे कैपिटल वी विलायक का भार ग्राम में इंटू आपका ऊपर हो गया एक हज़ार। बस मोल के जगह पर हमने लिख दिया यहाँ पर विलेय का भार बटे अणुभार, तो ये अणुभार ये नीचे आ गया, तो हमें फार्मूला मिला small W upon M dash into W, ये डब्लू ग्राम में होगा, ये चीज़ हम लिख दे रहे हैं। और अब बस आपको वैल्यू पुटअप करना है, विलेय का भार डब्लू चौंतीस दशमलव दो ग्राम, नीचे देखो कैपिटल एम डैश की वैल्यू तीन सौ बयालीस हम पता कर चुके हैं, अणुभार चीनी का डब्लू का वैल्यू दिया हुआ है, हल करने के बाद एक सौ अस्सी, अभी यही तो वैल्यू एक सौ अस्सी हमने रख दिया, ऊपर एक हज़ार। बस इसको यदि हम कैलकुलेट करें तो एक बटे अठारह आंसर आएगा, फिर से भाग देते हैं तो मिलेगा zero point zero double five. Next question आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है दस ग्राम कास्टिक सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड एन ओ एच को जो एक सौ जो पाँच सौ ग्राम जल में विलय मतलब विलय किया गया है, मतलब घोला गया है, तो इस विलयन की फिर से बात कर रहा है, मोललता की गणना कीजिए। ठीक, ध्यान से क्वेश्चन को समझ लीजिए कि यहाँ पर दस ग्राम विलय का भार हो गया, पाँच सौ ग्राम ये विलायक का भार हो गया, और यहाँ पर एन ओ एच का अगर हम अणुभार निकालें तो मिलेगा तेईस प्लस सोलह प्लस एक इक्वल टू ये हो गया चालीस। ये एम डैश की बात करेंगे तो एम डैश की वैल्यू आएगा। तो अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हमें इस सवाल में मोललता ज्ञात करना है तो फार्मूला होता है कि किसी विलायक के एक किलोग्राम भार में घुलित विलेय के मोलों की संख्या को उसकी मोललता कहते हैं। तो ऊपर मोल हो गया, नीचे विलायक का भार हो गया। चूँकि यहाँ पर ग्राम में वैल्यू लिख रहे हैं तो ऊपर एक हज़ार का मल्टीप्लिकेशन कर दिए, मोल इक्वल टू होता है विलेय का भार बटे अणुभार, इसको नीचे ले आओ तो नेक्स्ट फार्मूला मिला डब्लू इंटू एक हज़ार बटे capital M dash into W, यहाँ पर डब्लू ये विलायक का भार ग्राम में होगा। बस आपको विलय यहाँ पर ये दस ग्राम विलेय का भार स्मॉल डब्लू पुटअप करना है, ठीक, यहाँ पर इंटू एक हज़ार बटे ये चालीस कैपिटल एम डैश की वैल्यू रख दिए। इसके बाद में विलायक का भार 500 ग्राम ये रखने के बाद हम कैलकुलेशन करें तो देखो कैसे होता है। 500 में दो का गुणा करें तो एक हज़ार होगा, ये कैंसिल हो गया, जीरो से ये जीरो कैंसिल कर दें और टू टू या फोर हो जाएगा, और यानी कि इसका आंसर होगा टू बन जा टू, टू टू जा फोर, यानी कि ये वैल्यू मिला हमें वन बाई टू।
या जीरो पॉइंट फाइव। इसका मात्रक होगा मोल पर किलोग्राम विलायक या स्मॉल एम भी मात्रक के रूप में रख सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है। 450 ग्राम जल में एसीटोन फार्मूला होता है C H three C O C H three के पाँच दशमलव आठ ग्राम घोले गए हैं। विलयन में जल तथा एसीटोन के मोल प्रभाज की गणना कीजिए। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि जल मतलब एच टू ओ का अणुभार होता है, एच का वन होता है तो one into two equal to two और प्लस ऑक्सीजन का होता है सोलह इक्वल टू एच टू ओ का अणुभार मिला अठारह। एसीटोन की अगर बात करें तो इसको सॉल्व करने पर मिलेगा फिफ्टी एट अणुभार। तो अब आगे की ओर बढ़ते हैं इसको सॉल्व करने के लिए। मोल प्रभाज पहली बार आप अब देख रहे हैं। एसीटोन को अगर कैपिटल ए मान लें, जल को यदि कैपिटल बी मान लें तो फार्मूला आपको याद आने लगेगा कि ये एसीटोन कैपिटल ए, यहाँ पर ये अणुभार लिख दिए हैं, जल का भी अणुभार लिख दिया। एसीटोन का मोल इक्वल टू भार बटे अणुभार, भार हम क्वेश्चन से देख लिए, अणुभार ज्ञात कर चुके हैं, आंसर आ गया एसीटोन का मोल इक्वल टू जीरो पॉइंट वन। इसी प्रकार जल की अगर बात करें तो जल का अणुभार अठारह हम ज्ञात कर चुके हैं। जल का मोल इक्वल टू जल का भार बटे अणुभार होता है। जल का भार क्वेश्चन में दिया हुआ है, देखिए चार सौ पचास ग्राम जल, तो चार सौ पचास ग्राम ये जल का भार ले लिया बटे अठारह, इसको भाग देने पर मिलेगा पच्चीस। और चूँकि हम मोल प्रभाज के केस में हमें विलयन के कुल मोल की भी आवश्यकता पड़ती है तो जोड़ लिया small n plus capital N equal to zero point one plus पच्चीस यानी कि पच्चीस दशमलव एक मिला। अब हम तीर नीचे का मतलब कि हम नेक्स्ट पेज में आगे की ओर बढ़ रहे हैं। किसी विलयन में यानी कि जो दिया हुआ है विलयन की बात कर रहे हैं में एसीटोन यानी कैपिटल ए का मोल प्रभाज एक्स ए इक्वल टू विलय का भार, विलय का मोल बटे विलयन का कुल मोल। तो विलय का मोल दिया है, हम कैलकुलेशन करके देख चुके हैं जीरो पॉइंट वन और small n plus capital N हम जोड़ चुके हैं जीरो पच्चीस दशमलव एक, यानी कि दशमलव से दशमलव वैल्यू को हटा दें तो वैल्यू मिलेगा एक बटे एक सौ दो सौ इक्यावन। इसको भाग दे दें तो अंततः हमें मिलेगा तीन दशमलव नौ आठ गुणे दस घात माइनस तीन। ये कैसे हल किया तो ये जरा ध्यान दीजिए। ये एक बटे टू फाइव वन तो था, तीन जीरो बढ़ा दिया तो यहाँ पर देखिए दस घात माइनस तीन भी कर दिए और एक हज़ार बटे दो सौ इक्यावन को भाग दोगे तो थ्री पॉइंट नाइन एट मिलेगा, into ten power minus three भी हमने लिख दिया। यह आपका आंसर हो गया। इसी प्रकार विलयन में जल यानी कि इंडिकेशन के रूप में कैपिटल बी लिख दिए हैं, उसका मोल प्रभाज equal to capital N upon small n plus capital N. चूँकि जल विलायक है तो विलायक का मोल रख दिए और कुल मोल नीचे रख दिए और भाग देने पर हमें मिलेगा zero point zero double nine six.
अब एक और बात, जैसा कि आपको हम बता चुके हैं कि विलेय और विलायक के मोल प्रभाज को अगर जोड़ें तो एक आ जाएगा। ये होमवर्क के रूप में आपको दे रहे हैं कि विलेय का मोल प्रभाज तीन दशमलव नौ आठ गुणे दस का माइनस तीन आ रहा है और विलायक का मोल प्रभाज एक्स बी के रूप में ये दिखाई दे रहा है। इनको जोड़ करके देखिएगा, ज़रूर से ज़रूर वन आना चाहिए, आएगा भी। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है। किसी लवण की छः ग्राम मात्रा 250 ग्राम जल में घोली गई है, विलयन की फिर से मोललता ज्ञात करने के लिए कह रहा है, जबकि लवण की बात कर रहा है, पता नहीं चल रहा है कि कौन सा लवण है, लेकिन उस लवण का अणुभार जरूर हमें पता चल गया, क्वेश्चन में ही गिवन है साठ। तो मोललता इक्वल टू मोल बटे विलायक का भार, मोल का फार्मूला होता है विलेय का भार बटे अणुभार, इसको नीचे उठा ले गए तो कैपिटल ये small W upon M dash into capital W, ये ग्राम में हो गया यहाँ पर, और ऊपर एक हज़ार का मल्टीप्लिकेशन हो गया। बस क्वेश्चन से विलेय का भार स्मॉल डब्लू छः ग्राम दिया हुआ है और कैपिटल डब्लू दिया हुआ है 250 ग्राम, और ये वैल्यू गिवन है अणुभार ये 60, इसको कैलकुलेट करोगे तो मिल जाएगा आपको 0.4। कैसे मिलेगा वो भी देख लो, जीरो से जीरो का कैंसिल कर लो, सिक्स से सिक्स कैंसिल कर लो, और इस प्रकार से सौ बटे दो सौ पचास को अगर भाग दोगे तो 0.4 आएगा। अब अगला और लास्ट क्वेश्चन आज की डेट का होगा, जल की मोलरता की गणना कीजिए। यह अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखने में बहुत छोटा क्वेश्चन है लेकिन बहुत मेरे हिसाब से इम्पॉर्टेंट है। बोर्ड एग्जाम में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मोलरता इक्वल टू फार्मूला होता है। अच्छा एक और बात, जल का घनत्व दिया हुआ है एक ग्राम प्रति मिलीलीटर, यानी कि एक मिलीलीटर जल का जो द्रव्यमान होता है एक ग्राम होता है। यही पिछले क्वेश्चन में भी आपको बताए थे। जैसे 500 मिलीलीटर जल का द्रव्यमान कितना होगा, 500 ग्राम ही होगा। तो इस तरह से ये रिजल्ट है यहाँ पर। तो यहाँ पर मोलरता इक्वल टू ये फार्मूला सीधे सीधे हम लिख दे रहे हैं, स्मॉल डब्लू इंटू एक हज़ार बटे अणुभार एम डैश जल का और इंटू कैपिटल वी। यहाँ पर इस तरह से वैल्यू को अगर देखें तो यहाँ पर कैपिटल वी को इसके नीचे एडजस्ट कर लें तो small W upon capital V मिला और इंटू एक हज़ार बटे कैपिटल एम डैश को नीचे ही रख दिया। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि डायरेक्ट ये वैल्यू हम पुट करने वाले हैं, स्मॉल डब्लू बटे capital V, small W gram में और we millilitre में, ये डायरेक्ट हम वैल्यू वन पुटअप करने वाले हैं। तो ये देखिए ये वन डायरेक्ट पुटअप कर लिए into one thousand upon capital M dash जल का अणुभार होता है अठारह। इस प्रकार से एक हज़ार बटे अठारह का, का अगर भाग देते हैं तो हमें मिलता है पचपन दशमलव पाँच पाँच डबल फाइव फाइव को अप्रॉक्सीमेट वैल्यू के रूप में अगर लिखना चाहें तो हमें मिलेगा आंसर 55.6। इसके आगे आपको बता दें कि जो नेक्स्ट वीडियो मिलने वाला है वो इसी ये क्वेश्चन के आगे हम कंटिन्यू करने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.